इसे धन कमाने में 100% अच्छा रिजल्ट आपको लेके देगा माता पिता का सूख धन को संचय करना और अगर आप 36 साल के हो गए हैं तो 100% बहुत बरा 36 साल में बहुत बरा लाव दे सकता है अगर आपका बुद्ध दूसरे घर में परा हुआ है इसके साथ आप ये भी देख लीजिए कि बुद्ध अगर छटे नवर के साथ में परा हुआ है तो वो 100% रिजल्ट देगा 12 में इसके साथ में है तो नीच का है नीच का भी अच्छा रिजल्ट लेता है लेकि उसमें थोड़ी सी अपना उपाय करना परता है और अगर अस्त का भी हम आपको फर्मूला बता रहे है लेकिन अवर अल हम यहाँ पर बात करेंगे बुद्ध अगर आपके 12 दूसरे घर में अगर बैठा हुआ है तो ये धन को जमा करने में बहुत अच्छा मदद करता है धन को इतने अच्छे तरह से आपको उसे रख सकते हैं इतने अच्छे तरह से आप उसे संयोग सकते हैं कि कोई जाने गाए नहीं अगर आपके दूसरे घर में बैठा हुआ है तो आत्मी को बुद्धिमान बनाता है, अब हम बात करते हैं कि ये आत्मी को किस छेत्र में आगे ले जाता है, सबसे पहले अगर डायरेक्टर बनना चाहते हैं, चाहे वो प्राइबेट वो गौर्णमेंट का है, डायरेक्टर है, प्रोफेसर है, टीचिंग है, ये सब छेत् यह 100% काम करता है बुद्ध अगर वहाँ पे बैटा हुआ है तो अगर सपोज किजिए इसी में अगर 12 नमर यहाँ पे लिखा हुआ है 12 नमर लिखा हुआ है ब्रसपती यहाँ पे बैटा हुआ है ब्रसपती का कहीं भी connection इस घर से है तो 100% आपको लिख के दे सकते हैं कि आप teaching लाइन में जाएए इतना पईसा कमाईए कि आप सोच नहीं सकते हैं क्योंकि ब्रसपती का एक चीज यह भी होता है कि ब्रसपती जिस घर में बैटता है उस घर में जो रिजल्ट देता है वो देता है लेकिन उसकी दृष्टी इतना अच्छा रिजल्ट देता है कि अच्छ विरस्पत्ति का करेक्शन कहीं भी नाइंथ हाउस के साथ में हो गया विरस्पत्ति का करेक्शन कहीं भी पंचन घर से हो गया तो आप इसमें सफल हो सकते हैं थोरा सा लगन पे द्यावन कर लीजिए अब हम बात कर रहे हैं दो नमर घर में अगर बुध रहता है तो हमें क्या भीते धन की इस्तिती में सुख में जीवन जीने के लिए बहुत चीज देखा जाता है वहाँ पे धन की हम बात यहाँ पे सिर्फ हम धन की बात कर रहे हैं सुख में जीवन के लिए बहुत कुछ देखा जाता है किसी को आदमी को धन ही अच्छा चाहिए जिसे वह सुख रहता किसी आदमी को family चाहिए किसी आदमी को दोस्ट चाहिए तो सुख में जीवन के लिए overall देखना पड़ेगा लेकिन दूसरे नमर का जो बुत है overall अच्छा result लेकर देता है सुख में जीवन जीने के लिए क्योंकि आज का युग है वो अर्थ का युग है और यहाँ पे अगर आपके पास पैसे हैं तो 60-70% problem का solution हो जाता है आगे बात करते हैं यह लोग जो होते हैं दूसरे को मदद करने वाले हो दूसरे को मदद करके साथ लेकर चलते हैं अगर यहाँ पे अगर किसी भी आदमी का बुद्ध बैठा हुआ है तो यह अपनी सब्तम दिरिष्टी जो देता लेगी एक, दो, तीन, चाल, पंच, छे, साथ इस घर पे तो यह थोरा सा हमें लगता है कि problem create करेगा गला से रिलेटेड आपको problem create करवा सकता है अगर नीच का बैठा हुआ है वहाँ पे शुकृतों अगर बैठा हुआ है तो वह गले के रिलेटेड प्रॉब्लेम जरूर देगा एक चीज हम आपको और बता देते हैं कि आत्मी को देखकर कैसे पता लगाएंगे तोकि यह फेस रीडिंग का है फेस रीडिंग में भी आप सीख सकते हैं कि अगर किसी भी जाता कि आख में दो नमर का जो बुद्ध है दो नमर में बुद्ध उसका बैठा हुआ है और अच्छी स्थिति में है ऐसे आदमी बहुत दिमाग के तेज होते हैं तो हमने यहां पर बताया कि बुद्ध अगर दूसरे घर में होता है तो आपको क्या रिजल्ट लेके देगा दोस्तों अग अगर फिरी में सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दवाएए ताकि जो भी वीडियो जाता है आपको घंटा बजते ही आपको पता चल जाए दोस्तों हम वीडियो जो है चार वीडियो डेली देने का दोस्तों अगर हाट कि यो मेले